नमस्कार दोस्तों, मैं सुप्रियो आपको स्वागत करता हूं careofweb के एक नए वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम जानेंगे कैसे हम Contact Form में फिल किया गया डेटा को हम पीडीएफ फॉर्म में कलेक्ट कर सकते हैं, पीडीएफ फॉर्म में उसको डिजाइन कर सकते हैं या फिर पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक Contact Form है, यहाँ पर कुछ फील्ड है और ये एक पेरेंटल कॉन्सेंट फॉर्म है। इस कॉन्सेंट फॉर्म में यहाँ पर जो फील्ड है, इस फील्ड में हम डेटा को कैसे कलेक्ट करेंगे, इस फील्ड में हम डेटा को कैसे पुट करेंगे, जो डेटा हम यहाँ पर ये जो Contact Form है इस Contact Form के थ्रू हम कलेक्ट करेंगे। और आप देख सकते हैं यहाँ पर एक साइन का भी ऑप्शन है। तो ये सारे जो सिस्टम है ये हम कैसे बना सकते हैं मैं आपको दिखाऊंगा। तो पहले हम एक बार प्रैक्टिकल कर लेते हैं ये कैसे काम करता है, आपको मैं दिखाता हूँ। तो पहले मैं जल्दी से इस फॉर्म को फिलअप करके इसका आउटपुट कैसे पीडीएफ में आता है मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर सारे जो डेटा है इसको मैं फिल कर चुका हूँ, यहाँ पर साइन भी कर दिया हूँ और अभी मैं करूँगा submit. The form was sent successfully, ये हो गया है। अभी हम जाएंगे मेल में। देखिए यहाँ पर ईमेल के इनबॉक्स पर एक फॉर्म सबमिशन का नोटिफिकेशन आ गया है। अभी मैं इस पर क्लिक करूंगा और यहाँ पर नीचे ये फॉर्म क्रिएट हो गया है। मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो देखिए ये फॉर्म ऐसे फिल्ड हो चुका है। ये वाला यहाँ पर नेम फील्ड आ गया है, यहाँ पर एड्रेस आ गया है, यहाँ पर पोस्ट कोड, ईयर और मंथ के हिसाब से एज आ गया है और यहाँ पर जो साइन किया था वो यहाँ पर आ गया है। यहाँ पर जो साइन किया है उसका नाम, उसका रिलेशनशिप और यहाँ पर डेट। तो ये था हमारा ब्लैंक फॉर्म और हमने यहाँ पर उस ब्लैंक फॉर्म में ये डेटा जो है इसको हम पुट कर लिए हैं। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे हम Contact Form के जो डेटा है उसको हम पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हैं, कलेक्ट कर सकते हैं और डिजाइन कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों इस टाइप का Contact Form डिजाइन करने के लिए और इस Contact Form का जो पूरा डेटा है इसको पीडीएफ में कन्वर्ट करने के लिए या फिर पीडीएफ फाइल में इसको प्लेस करने के लिए हमें एक प्लगइन का जरूरत पड़ेगा और वो प्लगइन है Piotnet Addons For Elementor। ये Piotnet Addons For Elementor का एक प्रो फीचर है जिसका नाम है PDF Generator. तो नीचे दिए गए लिंक, जो लिंक है careofweb.com/pafe, आप इस लिंक के थ्रू इसको परचेस कर सकते हैं। तो परचेस करने के लिए आपको बाय now पर क्लिक करना पड़ेगा। पहला प्लान है पर्सनल, जो सिंगल साइट और सिंगल ईयर के लिए है। दूसरा प्लान है अनलिमिटेड, जो एक साल के लिए अनलिमिटेड साइट में आप यूज कर पाएंगे। और इसका लाइफ टाइम प्लान है जो बहुत एफोर्डेबल है। ये आपको $99 में लाइफ टाइम सपोर्ट और लाइफ टाइम अपडेट्स में मिल जाएगा और ये आप अनलिमिटेड साइट्स में यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर आप मेरा कूपन कोड यूज करेंगे तो आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। जैसे मैं आपको दिखाता हूं, यहाँ पर मैं इसको चूज करता हूं।
और यहाँ पर मैं मेरा कूपन कोड यूज़ करूँगा और यहाँ पर आपको टाइप करना है careofweb10 और इसको कर देना है अप्लाई। तो देखिए यहाँ पर 10% जो डिस्काउंट है वो अप्लाई हो जाएगा और आपको लाइफ टाइम लाइसेंस के लिए सिर्फ 89 डॉलर्स देना पड़ेगा। तो पहले यहाँ पर हम एक कॉन्सेंट फॉर्म क्रिएट करेंगे। तो इसके लिए पहले मैं थोड़ा सा डिजाइन कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं एक सेक्शन क्रिएट कर लेता हूँ, एक इमेज एलिमेंट डाल देता हूँ। फिर हम यहाँ पर फिर से एक सेक्शन क्रिएट करेंगे। इस सेक्शन का जो विड्थ है इसको मैं रखता हूँ 800। अभी हम यहाँ पर सर्च करेंगे फील्ड, F I E L D, और ये जो फील्ड एलिमेंट है ये Piotnet Addons For Elementor का एलिमेंट है। हम इसको यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। फिर हम यहाँ पर एक फॉर्म आईडी देंगे। ये फॉर्म आईडी हम जितने भी फॉर्म के फील्ड क्रिएट करेंगे उसमें सेम रहेगा। पीडीएफ फॉर्म, यहाँ पर हम फील्ड आईडी ऐड करेंगे। डिफॉल्ट यहाँ पर फील्ड आईडी आपको दिख रहा है, लेकिन हम इसको रीडेबल करेंगे। इसके लिए देते हैं नेम, ये यूनिक होगा। यहाँ पर शॉर्ट कोड आ गया और यहाँ पर जो फील्ड टाइप है इसको हम टेक्स्ट ही रखते हैं और यहाँ पर हम लेवल ऐड करेंगे नेम। सो लेवल जो है इसको मैं कर देता हूँ हाइड, क्योंकि हम प्लेस होल्डर ऐड करेंगे। तो प्लेस होल्डर में लिखते हैं नेम और इसको हम रिक्वायर्ड कर देते हैं। तो ये हो गया हमारा नेम फील्ड। अभी हम इस फॉर्म के हिसाब से हम यहाँ पर एड्रेस फील्ड ऐड करेंगे। फिर से हम फील्ड जो एलिमेंट है उसको सर्च करेंगे और इस बार हम ये जो फील्ड एलिमेंट है इसको हम फेवरेट में ऐड कर लेंगे, ऐड टू फेवरेट्स। अभी ये फेवरेट में ऐड हो जाएगा। मैं इसको यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ। तो यहाँ पर फॉर्म आईडी, जैसे मैंने आपको कहा था, ये फॉर्म आईडी सेम होना चाहिए, पीडीएफ एफ ओ आर एम, और यहाँ पर फील्ड आईडी ये अलग होगा, यूनिक होगा। तो इसमें हम रखेंगे एड्रेस और ये जो फील्ड टाइप इसको भी हम रखते हैं टेक्स्ट। लेवल ऐड करते हैं एड्रेस, सो लेवल जो है इसको हम कर देंगे हाइड। प्लेस होल्डर में हम लिखेंगे एड्रेस, इसको भी हम करते हैं रिक्वायर्ड। तो ये हमारा दो जो फील्ड है वो क्रिएट हो गया। इसी तरह से हम नेक्स्ट जो फील्ड है वो है पोस्ट कोड। हम यहाँ पर पोस्ट कोड ऐड करेंगे क्योंकि फेवरेट्स में हमारा फील्ड है तो आसानी से हम इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर पाएंगे। यहाँ पर भी हम लिखेंगे पीडीएफ फॉर्म, फील्ड में हम लिखेंगे पोस्ट कोड। यहाँ पर भी फील्ड टाइप हम टेक्स्ट ही रखते हैं, इसका लेवल हम ऐड करते हैं पोस्ट कोड, हाइड करते हैं, प्लेस होल्डर में लिखेंगे पोस्ट कोड, कर देंगे रिक्वायर्ड। अभी फॉर्म के हिसाब से यहाँ पर एज और मंथ हमें ऐड करना है क्योंकि ये चाइल्ड कॉन्सर्न फॉर्म है, तो इसके लिए हमें अलग-अलग सा कॉलम चाहिए, तो हम वो क्रिएट करेंगे। तो अभी मैं यहाँ पर ये जो इनर सेक्शन है इसको मैं यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप करूंगा और इसको मैं कर लूंगा डुप्लीकेट, इसके मैं कर लूंगा डुप्लीकेट। तो हमारे पास चार कॉलम हो गया। यहाँ पर हम एक हेडिंग एलिमेंट ऐड करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे एज, स्टाइल कर लेंगे, छोटा कर लेंगे इसको।
कलर थोड़ा सा हम टेक्स्ट कर लेते हैं, इसके साथ मैच हो। इसका अलाइनमेंट हम कर लेते हैं मिडिल और ये हम रिपीट कर लेते हैं इसका स्टाइल, ताकि हर एक कॉलम में जो भी एलिमेंट रहेगा वो वर्टिकली मिडिल में रहे। अभी हम यहाँ पर फील्ड ऐड करेंगे, ठीक है, और यहाँ पर हमें ईयर्स के लिए और मंथ्स के लिए फील्ड डालना है, तो इसके लिए हमें नंबर जो टाइप है उसको चूज करेंगे। लेकिन पहले हम यहाँ पर फॉर्म फील्ड डालेंगे, ये एक ही होगा पीडीएफ फॉर्म, हर एक फील्ड में ये फॉर्म आईडी जो है ये आईडी सेम रहेगा। और फिर यहाँ पर फील्ड आईडी यूनिक होगा, एज, ओके, टाइप जो है इसको मैं कर लेता हूँ नंबर, लेवल में लिखते हैं ईयर्स, हाइड कर देते हैं, प्लेस होल्डर में लिखेंगे ईयर्स, और यहाँ पर इसका जो मिनिमम वैल्यू और मैक्सिमम वैल्यू हम सेट करेंगे। मिनिमम वैल्यू जो है वो हम करेंगे फाइव इयर्स, मैक्सिमम वैल्यू हम करेंगे फिफ्टीन इयर्स, ताकि इस फील्ड में पाँच से कम और पंद्रह से ज़्यादा वैल्यू ऐड ना हो पाए, क्योंकि ये एक चाइल्ड के लिए कॉन्सर्न फॉर्म है, इसीलिए। ऐसे ही हम यहाँ पर एक मंथ का जो फील्ड है वो क्रिएट करेंगे। तो field drag and drop, same form ID, PDF form, field ID unique होगा, मंथ इसका भी टाइप होगा number, label months, place holder months, minimum value होगा वन और मैक्सिमम वैल्यू होगा ग्यारह, क्योंकि 12 मंथ्स इक्वल टू वन ईयर हो जाता है। सो लेवल है, इसको मैं हाइड कर देता हूँ और ये जो एज है इसको हम मिडिल में अलाइन कर लेते हैं और यहाँ पर हम लिखेंगे on the day of the event. तो हम सिंपली ये जो फील्ड है इसको हम कॉपी करेंगे क्योंकि ये भी टेक्स्ट फील्ड होने वाला है, और यहाँ पर पेस्ट करेंगे और इसमें हम लिखेंगे on the day of the event. तो अभी ये जो टेक्स्ट है ये सेकंड लाइन में आ गया है, तो हमें थोड़ा इसको एडजस्ट करना पड़ेगा इस कॉलम विड्थ को। तो हम इसको थोड़ा सा यहाँ से ड्रैग करके इसको एडजस्ट कर लेंगे। एज का जो कॉलम है इसको हम थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं और मंथ और ईयर का कॉलम भी हम थोड़ा सा छोटा छोटा कर लेते हैं। ओके, तो अभी इस फॉर्म के हिसाब से यहाँ पर एग्रीमेंट का एक सेक्शन है, तो हम इस एग्रीमेंट के सेक्शन के पहले यहाँ पर एक डिवाइडर ऐड कर देते हैं ताकि वो अलग से दिखे। तो मैं यहाँ पर सिंपली एक अलग सा सेक्शन ले लेता हूँ डिज़ाइन के सुविधा के लिए, और इसमें भी हम 800 का विड्थ कर लेते हैं और इसमें हम एक डिवाइडर एलिमेंट जो है वो ऐड कर लेते हैं। इसको मैं करता हूँ डैश्ड, इसका स्टाइल है, इसमें इसको करता हूँ वेट जो है वेट टू। उसका कलर हम थोड़ा सा टेक्स्ट के लिए जो ग्रे यूज़ कर रहे हैं वही कर लेते हैं और इसमें हम थोड़ा सा पैडिंग भी ऐड कर सकते हैं, मार्जिन या पैडिंग कुछ भी ऐड कर सकते हैं क्योंकि हमें गैप चाहिए। तो हम 15 पिक्सल का इक्वल यहाँ पर मार्जिन ऐड कर लिया डिज़ाइन के लिए सिर्फ।
और इसके नीचे हम एग्रीमेंट का सेक्शन ऐड करेंगे। फिर से हम यहाँ पर एक सेक्शन ऐड कर लिया और इसको भी हम रखेंगे 800। तो यहाँ पर अभी हम ये जो एग्रीमेंट का सेक्शन है वो हम यहाँ पर क्रिएट करेंगे और वो एक्सेप्टेंस का सेक्शन होगा, क्योंकि ये जो एग्रीमेंट का सेक्शन है, जो गार्जियन है उसको एक्सेप्ट करे, इसका एक ऑप्शन यहाँ पर रहना चाहिए। तो हम इसीलिए यहाँ पर ये फील्ड को हम ऐड करेंगे। सेम फील्ड आईडी रहेगा, पीडीएफ फॉर्म, यहाँ पर एक्सेप्टेंस, एक्सेप्ट लिख दिया, ओके। और यहाँ जो ये जो टाइप है, इस टाइप में हम करेंगे एक्सेप्टेंस और लेवल में हम लिखेंगे एग्रीमेंट, क्योंकि यहाँ पर ये जो लेवल है इसमें है एग्रीमेंट। तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ सिंपली और यहाँ पर लेवल में इसको पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर ये जो एक्सेप्टेंस टेक्स्ट है ये हमें यहाँ पर डालना है, तो हम इसको भी कॉपी करेंगे, इसको हम यहाँ पर एक्सेप्टेंस टेक्स्ट को ऐड कर देंगे। यहाँ पर हमें थोड़ा कस्टमाइज करना पड़ेगा अपने हिसाब से। स्टाइल में जाएंगे और यहाँ पर ये जो लेवल है मतलब एग्रीमेंट है, इसका जो फॉन्ट साइज हम थोड़ा सा इसको बोल्ड करेंगे, 400 है हम कर लेते हैं 700 एग्रीमेंट। यहाँ पर इसका जो लाइन हाइट है इसको हम थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं ताकि स्पेस क्रिएट हो जाए, ओके। और इसका कलर भी हम थोड़ा सा डार्क कर लेते हैं ताकि ये हाईलाइटेड हो, ओके। तो अभी फॉर्म के हिसाब से यहाँ पर एक सिग्नेचर का फील्ड चाहिए, डेट चाहिए, नेम और रिलेशनशिप चाहिए। तो हम यहाँ पर फिर से एक सेक्शन क्रिएट कर लेते हैं। पहले तो इसको हम 800 करेंगे और टू कॉलम्स कर लेते हैं। यहाँ पर हम एक सिग्नेचर फील्ड ऐड करेंगे। इस प्लगइन में आपको सिग्नेचर के लिए भी फील्ड मिल जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखते हैं PDF O R M, same form ID, यहाँ पर लिखते हैं साइन और टाइप में हम सिलेक्ट करेंगे सिग्नेचर को, ओके। तो ये सिग्नेचर फील्ड यहाँ पर आ गया और यहाँ पर आपको इसका विड्थ और हाइट एडजस्ट करने के लिए मिल जाएगा। मैं लेवल ऐड कर देता हूँ साइन। तो अभी ये जो लेवल है इसको भी हम थोड़ा सा डार्क कर लेंगे। जाएंगे स्टाइल पर और टेक्स्ट कलर को करेंगे हम डार्क ब्लैक, प्राइमरी ब्लैक। और यहाँ पर जो लेवल और ये फील्ड के बीच का जो स्पेस है इसमें हम थोड़ा सा स्पेसिंग ऐड कर लेंगे, ओके। तो फॉर्म के हिसाब से यहाँ पर साइंड लिखा हुआ है तो हम साइंड ही लिखेंगे। लेवल में जाएंगे और लेवल में लिखेंगे साइंड। और अभी हम यहाँ पर अदर्स जो थ्री फील्ड है, डेट, नेम और रिलेशनशिप, ये हम ऐड कर लेंगे। तो डेट के लिए डेट फील्ड है, हम उसको ऐड करेंगे। यहाँ पर लिखेंगे पीडीएफ फॉर्म, देंगे डेट, टाइप जो है इसको हम कर लेते हैं डेट और लेवल हम देंगे डेट, इसको हम करेंगे ऑफ, प्लेस होल्डर में लिखेंगे डेट। नेक्स्ट फील्ड ऐड करेंगे जो होगा नेम, यहाँ पर हम लिखते हैं, तो यहाँ पर हम पहले सेम फॉर्म आईडी डालेंगे, यहाँ पर लिखेंगे साइन, अंडरस्कोर नेम, क्योंकि यहाँ पर ये जो पहला वाला फील्ड था नेम का, उसमें हम नेम आईडी डाल चुके थे और यहाँ पर हमें यूनिक आईडी डालना है, तो इसीलिए हम एक यूनिक आईडी कर दिया। और यहाँ पर टेक्स्ट ही रहने देते हैं। लेबल में हम लिखते हैं नेम, प्लेस होल्डर में भी लिखेंगे नेम, बस तो ये हो जाएगा। तो अभी हम फाइनल फील्ड यहाँ पर ऐड करेंगे जो है रिलेशनशिप। तो पहले हमें फॉर्म आईडी डालना है, फील्ड आईडी डालना है, रिलेशन। यहाँ पर टेक्स्ट में हम यहाँ पर इस फील्ड को भी हम टेक्स्ट कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो यहाँ पर सिलेक्ट फील्ड भी ऐड कर सकते हैं। और सिलेक्ट फील्ड में आप उसका फादर, मदर या फिर जो भी है लोकल गार्जियन, इस टाइप का फील्ड क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर टेक्स्ट ही दिया और यहाँ पर मैं लिखूंगा रिलेशनशिप। लेवल को ऑफ करता हूँ, प्लेस होल्डर में भी लिखेंगे रिलेशनशिप। तो ये हमारा फॉर्म जो है ये क्रिएट हो गया, लेकिन यहाँ पर डेट थोड़ा सा ऊपर है, तो इस डेट को हम थोड़ा सा यहाँ पर नीचे करेंगे। तो इसमें पहले हम इसका वर्टिकल अलाइनमेंट जो है इसको हम कर लेते हैं, इसको हम कर लेते हैं मिडल। तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है, ये भी ठीक है। ओके, तो यहाँ पर तो हमारा फॉर्म क्रिएट हो गया है। अभी हमें यहाँ पर सबमिट का बटन ऐड करना है, ठीक है। तो हम इसके लिए यहाँ पर और एक सेक्शन क्रिएट कर लेते हैं। इसका भी मैं रखता हूँ 800। आप चाहे तो इस सबमिट जो बटन है उसको आप सेक्शन के अंदर भी रख सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर बाहर में रख रहा हूँ। तो यहाँ पर लिखेंगे सबमिट। तो सबमिट के लिए एक अलग एलिमेंट है, एक अलग बटन है, हम इसको यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। ओके, और यहाँ पर जो फॉर्म आईडी है इसको हमें सेम रखना है और इसमें हम अलाइनमेंट कर देते हैं सेंटर में। और यहाँ पर एक आइकॉन हम चूज करेंगे पेपर प्लेन, और इसको हम रखेंगे आफ्टर पर, टेक्स्ट के आफ्टर पर। और आइकॉन स्पेस में थोड़ा सा हम पेस ऐड करेंगे और इसमें जो टेक्स्ट है टेक्स्ट को हमें चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पर क्लिक here लिखा हुआ है, हम लिखेंगे सबमिट। ओके, और अभी हम थोड़ा सा इसका कलर चेंज कर लेते हैं, पर्पल कलर कर लेते हैं इसको, और होवर में इसको कर लेते हैं ब्लैक। ओके, तो अभी यहाँ पर ये जो सबमिट बटन है इसमें हमें फंक्शन ऐड करना है कि फॉर्म किस ईमेल में सबमिट हो और यहाँ पर PDF जनरेट करे। तो इसके लिए हम फिर से ये फॉर्म का जो एडिट आइकॉन है यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम नीचे आएंगे और यहाँ पर एक्शन आफ्टर सबमिट का एक ऑप्शन है, तो एक्शन आफ्टर सबमिट पर क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ डिफ़ॉल्ट ईमेल है, मतलब सबमिट करने के बाद ये ईमेल आपके पास ईमेल चला जाएगा, ईमेल में सारे जो डेटा है वो वहाँ पर चला जाएगा। और इसके बाद आपके पास और कुछ ऑप्शन है ईमेल टू, अगर आप दूसरे ईमेल में भी वो डेटा चाह रहे हैं दूसरे किसी के ईमेल में, तो वो भी आप ईमेल टू सिलेक्ट करके उसको आप कर सकते हैं। लेकिन हमारा जो मकसद है यहाँ पर वो है ये जो PDF Generator, ये हम पीडीएफ जनरेट करें। आप देख सकते हैं यहाँ पर सबमिट बटन में फॉर्म को हम बहुत सारे टाइप में इसको इंटीग्रेट कर सकते हैं, इसमें पॉपअप ऐड कर सकते हैं, रजिस्टर, लॉगिन, बहुत सारे कुछ फंक्शन हम यहाँ पर इसमें इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा कि हम कैसे जो पीडीएफ है उसको हम क्रिएट कर पाए। तो हम PDF Generator को यहाँ पर ऐड कर लिया। ओके, तो ऐड एक्शन में हमने ईमेल और PDF Generator ऐड कर लिया। तो देखिए यहाँ पर एक ब्लैंक एक इमेज का टाइप आपको यहाँ पर दिखाई देगा। और फिर हम यहाँ पर नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद यहाँ पर PDF Generator का एक टैब आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर कुछ ऑप्शन है, इसको आप ध्यान से देखिए क्योंकि यहाँ पर ये पीडीएफ का कस्टमाइजेशन ऑप्शन है। तो कस्टम लेआउट ऑफ है और यहाँ पर टाइटल देने की जगह है, टेक्स्ट का अलाइनमेंट है। हम यहाँ पर टाइटल देते हैं। टाइटल क्या देंगे, इसको दे देते हैं टाइटल पेरेंटल कॉन्सेंट फॉर्म, तो इसमें टाइटल एक ऐड हो जाएगा। ओके, यहाँ पर पेरेंटल कॉन्सेंट फॉर्म दिख रहा है आपको। और इस टाइटल को आप अलाइनमेंट कर सकते हैं लेफ्ट में, सेंटर में और राइट में, एकदम राइट चला जाएगा। फिर लेफ्ट में रखता हूँ। फॉन्ट फैमिली डिफ़ॉल्ट है। सेव फाइल आफ्टर सबमिट मतलब इस फॉर्म में अगर कुछ फाइल है तो उसको सेव करके रखना चाहते हैं या नहीं चाहते हैं। जैसे यहाँ पर जब हम साइन करेंगे तो यहाँ पर एक इमेज फाइल क्रिएट हो जाएगा। उस इमेज फाइल को, साइन का जो इमेज फाइल है उसको आप कलेक्ट करना चाह रहे हैं, मतलब सेव करना चाह रहे हैं या फिर नहीं सेव करना चाह रहे हैं, इसका ऑप्शन यहाँ पर है। अगर आपके फॉर्म में कोई अपलोड का कोई एक ऑप्शन है, जैसे एक पीडीएफ अपलोड हो या फिर इमेज अपलोड का कोई ऑप्शन आप ऐड करते हैं, तो उस सिनेरियो में वो जो फाइल है उसको आप सेव करके रखना चाहेंगे या फिर नहीं चाहेंगे, ये आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। और यहाँ पर कस्टम एक्सपोर्ट फाइल नेम है, टाइटल का जो है इसका कलर आप कर सकते हैं कस्टम, और ये कंटेंट जो है वो एचटीएमएल में जाएगा या नहीं जाएगा, इसको आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। इमेज बैकग्राउंड को आप यहाँ पर एनेबल कर सकते हैं या फिर डिसेबल कर सकते हैं। मैं फिलहाल इसको डिसेबल कर देता हूँ और मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ नॉर्मली ये फॉर्म कैसे पीडीएफ में सबमिट होता है। उसके बाद हम इसको कस्टमाइज भी करेंगे। प्रीव्यू, मैं नेम डालता हूँ, address, postal code, age, agreement कर लेता हूँ, साइन कर लेता हूँ, डेट, नेम दे देता हूँ, relationship, submit. Okay, form submit हो चुका है और यहाँ पर हमारे पास और एक सबमिशन यहाँ पर आ गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये करंट सबमिशन है। तो अगर मैं इसको ओपन करता हूँ तो देखिए ये नॉर्मल कंडीशन में आपके पास पीडीएफ कुछ इस टाइप से कलेक्ट होगा। मतलब यहाँ पर सारी जो डेटा है ये यहाँ पर ऐसे शो कर रहा है, यहाँ पर फील्ड नहीं शो कर रहा है। अगर मैं यहाँ पर फील्ड का लेवल ऑन कर देता तो ये फील्ड जो है ये यहाँ पर दिखाई देता। मैं आपको जल्दी से एक बार दिखा देता हूँ। ओके, मैं फिर से फॉर्म फिलअप कर दिया, फिर से मैं सबमिट करता हूँ। देखिए फिर से यहाँ पर मेरे पास मेल आ गया। हम इसको चेक करेंगे।
ओपन करते हैं तो अभी देखिए यहाँ पर फील्ड जो है वो दिखा रहा है name, address, post code, years, month, यहाँ पर साइन और यहाँ पर ये जो डेट है रिलेशनशिप है। तो ये जो ब्लैंक यहाँ पर जो फॉर्मेट आ रहा है इसको हमें इस फॉर्म के अंदर ऐड करना है, इस फॉर्म के हिसाब से ऐड करना है। तो वो हम कैसे कर पाएंगे मैं आपको वो दिखाऊंगा। लेकिन इससे पहले मैं आपको ये दिखाना चाहूँगा, यहाँ पर ये जो टेम्पलेट आया है इसके बैकग्राउंड में अगर चाहते हैं कि कुछ इमेज आ जाए तो इसके लिए यहाँ पर एक ऑप्शन है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आपको इमेज बैकग्राउंड का एक ऑप्शन है, इसको आपको ओपन करना पड़ेगा, इमेज बैकग्राउंड, और यहाँ पर एक चूज इमेज कर लेना पड़ेगा। आप अपने हिसाब से इमेज को डिजाइन करके रखिए और फिर उस इमेज को आप यूज़ कीजिए। यहाँ पर एक इमेज फाइल है, मैं इसको ओपन कर लेता हूँ और इसको मैं इंसर्ट कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर आपके जो ब्लैंक टेम्पलेट था उसमें यहाँ पर इमेज ऐड हो गया है और अभी आपका जो डेटा है वो इस इमेज के साथ आएगा। तो मैं आपको जल्दी से ये भी एक बार दिखा देता हूँ कि ये कैसे आपके पास क्रिएट होता है। सबमिट करता हूँ, ये देखिए आ गया है और मैं इसको यहाँ पर क्लिक करूँगा। देखिए यहाँ पर बैकग्राउंड इमेज के साथ आपका फॉर्म का जो डेटा है वो यहाँ पर आ गया है। लेकिन फाइनली हम जो अचीव करना चाहेंगे वो इस फॉर्म के टेम्पलेट में ये जो सारे डेटा है वो हमें यहाँ पर ऐड करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर इमेज जो है इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। मैं PDF Generator के एकदम फास्ट जो ऑप्शन है वो है कस्टम लेआउट, मैं इसको कर दूंगा ऑन और यहाँ पर ये जो इंपोर्ट टेम्पलेट है इसको मैं करूँगा ऑन। तो देखिए यहाँ पर इंपोर्ट टेम्पलेट में आपको पीडीएफ फाइल का यूआरएल देने के लिए कह रहे हैं। तो हमारा टेम्पलेट कौन सा होगा, टेम्पलेट हमारा ये फॉर्म का होगा, ये जो फॉर्म का टेम्पलेट है ये ही होगा। तो हम क्या करेंगे, हम आ, इस फॉर्म को अपलोड करेंगे और इसका यूआरएल हम यहाँ पर देंगे। मैं आपको डिटेल में दिखाता हूँ। तो पहले हमें डैशबोर्ड में आना है, मीडिया लाइब्रेरी में आना है। ये जो मीडिया है यहाँ मीडिया लाइब्रेरी, ऐड न्यू करेंगे। ऐड न्यू में हम हमारा जो टेम्पलेट का लोकेशन है वहाँ से हम ये जो टेम्पलेट है हम इसको ऐड कर लेंगे कॉन्सेंट फॉर्म को। ऐड होने के बाद हम इसको ओपन करेंगे और यहाँ पर ये जो यूआरएल है हमें ये चाहिए। कंट्रोल ऑल करके कॉपी कर सकता हूँ या फिर कॉपी यूआरएल टू क्लिपबोर्ड भी कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पर इसको कॉपी यूआरएल टू क्लिपबोर्ड कर लिया, कॉपी हो गया। फिर से हम जाएंगे फॉर्म में और यहाँ पर PDF Generator में जो ऑप्शन मैं आपको बता रहा था यहाँ पर पीडीएफ टेम्पलेट को हम यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। ठीक है, यहाँ पर यूआरएल पेस्ट कर दिया तो देखिए यहाँ पर ये जो फॉर्म है ये यहाँ पर पेस्ट हो जाएगा। यहाँ पर फॉर्म जो है वो फेच हो गया है। ओके, और अभी हम क्या करेंगे, इमेज बैकग्राउंड जो है इसको हम आ, कर देते हैं ऑफ। तो देखिए यहाँ पर फील्ड मैपिंग का एक ऑप्शन है, इसमें हमें हमारा जो फील्ड है उसका शॉर्ट कोड हमें देना पड़ेगा। हम फील्ड को फील्ड में जाते हैं, शॉर्ट कोड हमें यहाँ से मिल जाएगा, कॉपी करते हैं। फिर से हम जाएंगे PDF Generator पर, PDF Generator पर और यहाँ पर इस फील्ड को हम ऐड करेंगे।
डिफ़ॉल्ट जो है इसमें हम इस फील्ड का शॉर्ट कोड देंगे। तो ये हो गया हमारा नेम फील्ड, ठीक है। और यहाँ पर custom font size, auto position जो है इसे हमें नहीं चाहिए, हमें कस्टम पोजीशन करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये फील्ड कहाँ है, ये फील्ड यहाँ पर है, नेम फील्ड। तो हमें इसको ऊपर लाके यहाँ पर करना पड़ेगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए आपको एक एक्स एक्सिस दिया गया है और एक वाई एक्सिस दिया गया है। तो अगर हम यहाँ पर एक्स एक्सिस को मूव करेंगे तो ये हॉरिजॉन्टली ये मूव होगा लेफ्ट और राइट में, और अगर हम इसको वाई एक्सिस से मूव करेंगे तो ये ऊपर और नीचे यहाँ पर मूव होगा। तो मैं इसको करता हूँ, ये देखिए नेम फील्ड यहाँ पर है, मैं इसको नीचे लाऊंगा इसमें और इसको एक्स एक्सिस से थोड़ा सा हम यहाँ से कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पर ये जो विड्थ का ऑप्शन है इसमें आप ये डिसीजन ले सकते हैं कि ये फील्ड कहाँ से फैला होगा। अगर आप इतना तक इसको रखते हैं तो इसके बाद अगर टेक्स्ट ऐड होता है तो टेक्स्ट नेक्स्ट लाइन में चला जाएगा। तो मैं इसको विड्थ थोड़ा सा बढ़ा ही देता हूँ क्योंकि हमारे पास इतना ऑप्शन है। ओके, तो हम क्या करेंगे, सिंपली इसी को कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पर हम ये जो एड्रेस है इस एड्रेस का शॉर्ट कोड हम यहाँ पर डालेंगे। तो फिर से हम जाएंगे एड्रेस पर, शॉर्ट कोड जो है एड्रेस का ये हम यहाँ से कॉपी करेंगे। फिर से हम आएंगे PDF Generator पर, यहाँ पर हम ये जो लिया इसको हम करेंगे रिप्लेस ऐसे, और क्योंकि ये सेम पोजीशन में हो गया है अभी हमें ये एड्रेस का एड्रेस को हमें यहाँ पर लाना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो वाई एक्सिस है इसको हम थोड़ा सा नीचे करेंगे। तो देखिए ये वाई एक्सिस जो है ये यहाँ पर आ गया और इसको हम यहीं पर रखते हैं। इसको आप चाहें तो मैनुअली भी इसको आप एडजस्ट कर सकते हैं, 53.5, ठीक है। तो नेम एड्रेस ये हो गया। अभी हमें यहाँ पर पोस्ट कोड ऐड करना है, तो फिर से हम ये कर सकते हैं कि ये जो फील्ड है इसको हम कॉपी कर लेंगे और पोस्ट कोड का जो शॉर्ट कोड है उसको हम कॉपी करेंगे, एडिट करेंगे इसको, वाई एक्सिस को थोड़ा सा नीचे करेंगे और एक्स एक्सिस को थोड़ा सा साइड में करेंगे। और अभी इसका विड्थ देखिए, विड्थ के लिए जगह नहीं कम है तो हम इसको विड्थ को घटाएंगे, घटाएंगे और इसको हम राइट में करेंगे। तो ये हो गया हमारा पोस्ट कोड। और ये जो सारे फील्ड है इसको हम कर लेते हैं। मैं आपको साइन फील्ड को कैसे करना है ये मैं दिखाता हूँ, अदर्स फील्ड को मैं कंप्लीट कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं साइन फील्ड का शॉर्ट कोड दे दिया। अभी ये जो टाइप है इसमें आपको इमेज का जो टाइप है ये सेट करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो साइन फील्ड है ये इमेज में यहाँ पर वो अपीयर होगा, ठीक है। तो इसीलिए हम साइन फील्ड को एज ए इमेज हम यहाँ पर ऐड करेंगे। तो इसके लिए हम एक्स और वाई एक्सिस है इसको हम थोड़ा सा यहाँ पर कंट्रोल करेंगे ये देखिए साइन फील्ड अपीयर हो रहा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर ये जो फील्ड है इसका हाइट और विड्थ आप यहाँ पर कंट्रोल कर सकते हैं। अगर ये फील्ड आपको आ, किसी पर्टिकुलर जगह में प्लेस करने के लिए हाइट और विड्थ यहाँ पर आ, आपको मेज़र करना है तो आप वो कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल मैं डिफ़ॉल्ट हाइट और विड्थ ही रखता हूँ और इसको मैं थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ ये। ओके, और अभी हम नेक्स्ट जो एलिमेंट है उसको ऐड करके मैं आपको दिखाता हूँ। ओके, अपडेट कर लेते हैं और अभी हम फॉर्म को फिर से एक बार फिलअप करेंगे। ओके, तो फॉर्म यहाँ पर फिलअप कर लिया, मैं करता हूँ सेंड। फॉर्म सेंड हो गया, इनबॉक्स चेक करेंगे। ओके, तो हमारा नया फॉर्म आ गया है। अभी हम इसको करेंगे ओपन और ये देखिए हमारा पूरा जो फील्ड है वो यहाँ पर आ गया है। ओके, मुकेश शर्मा सुंदरपुर वाराणसी, ये जो एड्रेस है आ गया है। यहाँ एज के फील्ड में यहाँ पर 12 इयर्स 8 मंथ आ गया है। आप अपने हिसाब से इसका जो पोजीशन है चेंज कर सकते हैं एक्स और वाई एक्सिस को कंट्रोल करते हुए। यहाँ पर जो सिग्नेचर है वो यहाँ पर आ गया है, सिग्नेचरी नेम आ गया है, लेकिन यहाँ पर डेट का जो फॉर्मेट है वो कुछ अलग तरह से आया है और इसीलिए ये जो डेट है यहाँ पर फरवरी 25 2022 ये ब्रेक होकर नीचे आ गया है। अगर आपको इस टाइप का फॉर्मेट चाहिए तो आप ये जो इसका डेट फील्ड का जो विड्थ है, ये जो विड्थ है डेट फील्ड का, तो ये इसी लाइन पर सेट हो जाएगा यहाँ पर, या फिर आप इस डेट का जो फॉर्मेट है वो आप चेंज कर सकते हैं। कैसे, मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर ये जो डेट फॉर्मेट है इसको चेंज करने के आसान तरीका ये है कि आप वर्डप्रेस में जो यहाँ पर सेटिंग है यहाँ पर जाइए और सेटिंग में देखिए आपको यहाँ पर डेट का फॉर्मेट मिलेगा। तो अगर हम इस टाइप का डेट ऐड करना चाहेंगे तो हम इसको कॉपी कर लेंगे और फिर हम जाएंगे हमारे फॉर्म पर और यहाँ पर ये जो डेट का फील्ड है हमारा इसमें जाएंगे और यहाँ पर देखिए डेट का फॉर्मेट का एक ऑप्शन है। आप सिंपली इस फॉर्मेट को यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए, ओके, और कर दीजिए अपडेट। चलिए फाइनली हम और एक बार फॉर्म को चेक करके देखते हैं। ओके, यहाँ पर अगर आपको साइन को चेंज करना है तो आप क्लियर पर क्लिक कीजिए, ये क्लियर हो जाएगा। आप अपने साइन को फिर से यहाँ पर कर पाएंगे, ठीक है। अभी हम इसको फिर से सबमिट करेंगे। ओके, हमारा फाइनल फॉर्म जो है वो यहाँ पर आ गया है। ओपन करते हैं, ये देखिए यहाँ पर ये जो डेट है वो इसी फॉर्मेट में, जो फॉर्मेट यहाँ पर था इसी फॉर्मेट में यहाँ पर आ गया है। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। अगर आपने Piotnet Addons For Elementor के पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा या फिर आप चैनल के Playlist में जाकर भी चेक कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे दोस्तों तो इसको लाइक कीजिए। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकॉन भी दबाइए ताकि Elementor रिलेटेड वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अगर आपके मन में इस वीडियो को लेकर कोई भी सवाल है तो कमेंट्स में जाके मुझसे पूछिए, मैं उसका जरूर उत्तर दूंगा। धन्यवाद दोस्तों।